हाँ चालू है रिकॉर्डिंग क्या कर रहा है भाई तू? चालू है रिकॉर्डिंग।
अच्छा रिकॉर्डिंग चालू है। अच्छा वो रिकॉर्डिंग चालू है। मैं तो अभी हाथ में जिन लेने वाला था अभी।
<laughs> भाई ये बताओ मुझे कि तुमने MBAPPE का सागा ट्रांसफर विंडो के पहले ही हफ्ते में खत्म करा दिया, ठीक है? तुम सारे क्रिएटर्स की रोजगारी खा गए, तो <laughs> Real Madrid ने बिल्कुल ही पूरी ट्रांसफर विंडो किल कर दी।
जब तक जब तक लेपोर्ता लेप, जब तक जब तक लेपोर्ता भाई है तब तक कुछ है रे, सब कुछ पॉसिबल है भाई।
अरे कहाँ चल रहा है बार्सिलोना में भी तो कहीं कुछ नहीं चल रहा है, वहां भी तो बस सोती सी गंगा बह रही है।
निको विलियम्स, डैनी ओल्मो।
डैनी ऑल्मो साइन कर लिया और किसी के पीछे वो जा नहीं रहे, जो लाने चाहिए प्लेयर वो लेके नहीं आ रहे।
अरे वो लेके आएंगे, अरे वो, अरे वो झकर को लेके आएंगे, आप देखते रहना, मैं पक्का बता रहा
निको तो आ जाएगा मेरे ख्याल में, निको तो आ जाएगा, बट यस
तो जो अच्छा, अच्छा निको आ जाएगा तो और क्या चाहिए? अबे निको आ भाई, निको और डैनी, निको डैनी ओल्मो, लमीन यमाल, लेवांडोव्स्की, वीटर हो गए।
सीडीएम चाहिए उनको, सी सीडीएम चाहिए भाई उनको, सीडीएम प्लेयर नहीं है उनपे। वो अभी
अरे वो निकाल लेंगे अपने वो बाय प्रोडक्ट में से कुछ ना कुछ कर लेंगे वो तीन, तीन तड़ाक सा।
देखते हैं, देखते हैं। But hey guys and welcome back to one MUFC and हम आज बात करेंगे रियाल दे मद्रिद के बारे में, जिनके पास सेंटर बैक्स नहीं है, और थोड़ी बहुत हम बात करेंगे यहाँ पर यूनाइटेड के बारे में।
मैं आपको बता, अरे है भाई, भले हो है,
हैं, कौन सा है? कौन है? को-, कौन है वो?
भले हो है भाई।
तुम्हारा लौंडा, वो तुम्हारा लौंडा 16 साल का भी तो है वलेहो के अलावा, वो जो जिसको तुम अभी प्री सीजन टूर पे लेके गए थे, वो भी तो है।
<laughs>
बट यार मुझे ये बता दिव्यांश, क्या एक मिनट भाई, एक मिनट का टाइम नहीं है यहाँ पे, टाइम की बहुत कमी है।
एक मिनट। हाँ हाँ,
मुझे ये बताओ कि कैसा लग रहा है, मतलब 2.5 साल जिस प्लेयर को चेस किया है, उसके पीछे इतने तमाशे हुए, अब वो चुपचाप आ गया और उसके आने के बाद वो पूरी ट्रांसफर विंडो उनने बिल्कुल डेड कर दी। उन्होंने कहा हमें कोई नहीं चाहिए, हमें जो चाहिए था हम वो ले आए, हम हमें कोई नहीं चाहिए अब। कैसा लग रहा है?
सेक्सी सा लग रहा है, मतलब मास्टरबेशन के बाद जो एक फीलिंग आती है थकने की, वैसा सा लग रहा है।
अरे भाई
<laughs> मतलब थोड़ा फटीग सा हो रहा है।
यूट्यूब, ये मेरी गलती नहीं है दोस्तों, ठीक है, जो ये दिव्य
या मैं, मैं तो पहले बताया था मेरा मूड वैसे ही खराब हो रहा है, बट बारिश अब रुक गई है, बहुत सेक्सी सी बात करेंगे हम, कुछ सेक्स वुक्स टाइप बात करेंगे।
हाँ।
यार Real Madrid का तो मेरे ख्याल से जो बिजनेस है वो काफी क्रिस्टल क्लियर ही था पहले से ही कि सिर्फ MBAPPE चाहिए और बाकी जो अपना कोर है उसको बचा के रखेंगे, उसको ज्यादा इधर उधर बिखरने नहीं देंगे।
हम्म।
अब जैसे अभी यही खबर हम बात करते हैं कि जूलियन अल्वारेज एथलेटिको चला गया, तो अब ऐसी खबरें उड़ेंगी कि पेप गार्डियोला रोड्रिगो को पसंद करता है, रोड्रिगो पसंद करता है। भाई पेप गार्डियोला तो मेरे को ही पसंद करेगा कभी ना कभी, कर ही लेगा या आपको पसंद कर लेगा।
नहीं।
लेकिन रोड्रिगो के रिगार्डिंग जो Real Madrid का प्लान पहले था वो ही अब है, ना ही वो he is not for sale definitely for sure. और मेरे को लगता है कि रोड्रिगो भी जब गेम स्टार्ट हुआ नहीं, अभी गेम टाइम कंफर्म है नहीं। अबे जूलियन अल्वारेज जब आया था उसको पता था ना कि अर्लिंग हालैंड आने वाला है आने वाले टाइम, कभी ना कभी तो पता होगा उसको।
हम्म।
तो उसने भी एथलेटिको मैड्रिड ज्वाइन करने का डिसीजन दो सीजन खेलने के बाद ही लिया ना।
हाँ।
उसने वर्ल्ड कप भी जीत लिया, कोपा भी जीत लिया, चैंपियन ट्रेबल भी जीत लिया, उसके बाद प्रीमियर लीग भी दो जीत लिए, उसके बाद उसने लगभग सत्तर गेम तो खेले होंगे मैनचेस्टर सिटी के लिए।
हम्म। हाँ।
सत्तर गेम खेलने के बाद उसने कहीं ना कहीं डिसाइड किया कि भाई ठीक है यार, मैं हालैंड के साथ नहीं कम्पीट कर पाऊंगा और हालैंड का सेकंड फिडल से तो मैं काफी ऊपर की चीज हूँ।
हाँ। हम्म।
जैसे गैब्रियल जीसस था, उसको पता था कि वो सर्जियो अगुएरो का सेकंड फिडल है, बट वो उस चीज से काफी ज्यादा सही भी था, खुश भी था।
हाँ।
आर्सेनल ने कहा कि तू हमारा मेन मैन बन जा। जूलियन अल्वारेज ने कहा कि नहीं भाई, मैं किसी और का वेट करूंगा ही नहीं, मैं तो पहले से ही यहाँ पर एक रेबल कर देता हूँ कि मेरे को नहीं है। अब अगर यहाँ पर भी बात करें, पॉसिबिलिटी तो है, देखो पॉसिबिलिटी तो है कि हो सकता है कि Carlo Ancelotti the family man, जो पूरा परिवार सबका साथ सबका विकास लेके चलने के वाला आदमी है, शायद से नहीं इनकॉर्पोरेट कर पाए, शायद से नहीं आर्दा गुलर या फिर एंड्रिक की बात करें जिस तरीके से वो समझ सकते हैं, नहीं है रॉड्रिगो के पास टाइम, और सोचना भी नहीं चाहिए गिवन द फैक्ट रॉड्रिगो ने भी तो, भाई मैं अल्वारेस की बात करूं, गिनाया तो रॉड्रिगो ने भी है ना। लेकिन अब आप लोग सोच रहे होंगे कि अगर यूलियन अल्वारेस को भी दो साल हो गए खेलते हुए, तो रॉड्रिगो को भी रियाल, रॉड्रिगो को रियाल मैड्रिड में खेलते हुए काफी साल हो गए, बट MBAPPE के साथ उसका पहला सीजन है। और अब अगर फ्रंट थ्री की बात करें तो बहुत ही क्लियर यहाँ पर ऑफकोर्स किलियन MBAPPE, VINICIUS और रॉड्रिगो तीन है। तो फिर देन जो बात है वो फिर मिडफील्ड में आ जाती है ना। ये तो कार्लो एंसेलोटी पे डिपेंड करता है भाई। हम लोग सिर्फ इसी चीज को क्यों सोच रहे हैं कि BELLINGHAM, वालवर्दे, चुआमेनी, कामाविंगा, ये चार में से कोई तीन तो खेलेंगे ही खेलेंगे,
हम्म। हम्म।
क्या पता चारों भी खेलें। लेकिन हमको ये भी सोचना पड़ेगा ना कि अगर कार्लो कल को ये कह देता है कि मेरे फ्रंट थ्री पूरी तरीके से फिक्स्ड है, रॉड्रिगो, VINICIUS और किलियन MBAPPE, और ब्राहिम दियाज सेकंड फिडल है, एंड्रिक भी सेकंड फिडल है, एंड्रिक भी लाइक आर्दा गुलर भी सेकंड फिडल है, बात मिडफील्ड में आ जाएगी, तो बात रॉड्रिगो वाला मुद्दा ही खत्म हो गया ना। तो वो, वो जो पॉइंट था वो सारा, सारा का सारा धरा का धरा रह गया। बट ये चीज जब तक गेम आगे बढ़ेगा नहीं तब तक कैसे डिसाइड कर सकते।
हम्म।
अब जैसे कल उसने कह दिया कि वालवर्दे और लुका मॉड्रिच का मैं पिवट खिला सकता हूँ, जैसे मैंने टोनी क्रूस के साथ करा, और शायद से हमको चुआमेनी आने वाले टाइम में सेंटर बैक भी खेल सकता है, कामाविंगा भी आपके पास में मिक्स में, और आपके पास BELLINGHAM भी, स्लॉट्स आपके पास मिडफील्ड में तीन ही है, अब आपके पास मिडफील्ड में प्लेयर्स ज्यादा हैं, तो ये सिर्फ रॉड्रिगो पे थोड़ी है, ये तो बहुत प्लेयर्स पे है भाई।
हम्म।
हम सिर्फ रॉड्रिगो पे क्यों अटके हुए हैं? हमें इस पे भी बात करनी पड़ेगी कामाविंगा को कितना टाइम दिया जाएगा, हमें इस पे भी बात करनी पड़ेगी कि भाई चुआमेनी की कितनी रजामंदी है कि वो सेंटर बैक पे अब अपने आप को कन्वर्ट करना चाहता है। नहीं भाई, वो सीडीएम में अपने आप को देखना चाहता है, वो चाहता है कि वो वालवर्दे के साथ डबल पिवट खेले। अगर ऐसा होने वाला है और परफॉर्मेंस सॉलिड होती है तो रॉड्रिगो से ज्यादा किलस तो कामाविंगा की चाहिए।
कामाविंगा कहेगा मेरे को हो गए यहाँ पर भाई दो साल हो गए, दो तीन साल हो गए, मेरे को अब तो स्टार्टिंग इलेवन में मिलना चाहिए। सो, ये जो मेरे को लगता है ना, Real Madrid का सीजन बड़ा ट्रांजिशन वाला सीजन है। किलियन MBAPPE आ गया, लेकिन ट्रांजिशन सीजन ये अभी भी इसलिए बिकॉज अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है, कौन कैसे खेलेगा, क्या टैक्टिक्स होने वाली है, कौन मेन मैन है, कौन लाइक क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है, अटैक में कौन कैसे रोटेट करेगा, मिडफील्ड में कोई कैसे रोटेट करेगा और डिफेंस में कौन कैसे किसको रोटेट करने वाला है।
हम्म।
लेकिन जो बात कंफर्म है वो मैं आपको बता देता हूँ, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड पहले से था कि इस बार Real Madrid का सिर्फ और सिर्फ टारगेट किलियन MBAPPE है, अगले सीजन सिर्फ और सिर्फ टारगेट फुल बैक्स होने वाला है। That's it.
लेकिन मुझे ये बता कि जैसे तुम्हारे अभी डेविड अल्बा काफी टाइम के लिए बाहर है, नाचो चला गया क्लब से, तुम्हारे पास सेंटर बैक के तौर पर, हाँ बट यार नवंबर तक लीग भी तो आपकी इंपॉर्टेंट है ना।
नवंबर में आ जाएगा।
अगर शुरू में मैचेस में पॉइंट्स ड्रॉप हो जाते हैं एंड क्योंकि अगर हम देखें बार्सिलोना अच्छी फुटबॉल खेल रही है, ऐसा नहीं कि बारसा इस साल वैसी लास्ट ईयर जैसी थोड़ा सा बुझी बुझी सी या फिर आप बोलोगे थोड़ी लो इंटेंसिटी वाली फुटबॉल खेलेगी। हांसी फ्लिक यहाँ पर हमने प्री सीजन में भी देखा है उसके बंदों ने अच्छी फुटबॉल खेली है और उनके काफी सारे मेन प्लेयर्स जो हैं वो मिसिंग थे उस स्क्वाड में। अब यहाँ पर मैड्रिड को अपने सेंटर बैक पोजीशन को अपग्रेड नहीं करना चाहिए था। Shouldn't they have gone for someone better? और एनी
देखो मैं आपको इसको क्रोनोलॉजिकल वाइज समझा देता हूँ जो मैंने अभी तक इसको कवर किया है।
हम्म।
लेनी योरो पे पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट थी Real Madrid, बट उस कॉन्फिडेंस की भी एक लिमिट थी कि ऐसे क्या कहते हैं उसको, उतावलापन नहीं है अपने पे।
हम्म। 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 हम्म।
अपने को लेनी योरो को बताया कि भाई Real Madrid ने रियाल लाइक वही वाली बात है ना कि अगर Real Madrid आज चेल्सी और यूनाइटेड की तरह बिहेव करने लगी तो फिर दोनों में डिफरेंस क्या रह जाएगा। अगर Real Madrid भी किसी प्लेयर को आउट ऑफ अर्जेंसी अगर उनको 60-70 मिलियन देने लग जाए तो फिर, फिर वो फिर वो चैंपियंस लीग और वो अपना मॉडल क्या किसको दिखाएंगे? वो मॉडल, वो चैंपियंस लीग, वो सक्सेस, वो टीम, वो सारा पुल वो बनाया ही इसलिए गया है कि यहाँ पर free एजेंट के तौर पे हम लेके आएंगे बड़े से बड़े प्लेयर को और उसके एजेंट को कमीशन दे देंगे।
बट एंड्रिक को तो लेके आए ना।
लेकिन इस तो उतने जित, उतने में ही है जितने में विक्टर रोके आए। आप बताओ, पच्चीस पैंतीस और पच्चीस है।
उससे ज- क्यों आपने क्यों आपने 35 मिलियन उसको दिया, 35 उसको दिया, फिर आपने फैमिली को दिया, फिर आपने एजेंट को दिया, तो कुल मिला के पैकेज जाके 65 बन- पहुंच गया ना जाके।
और अब वो तो वही बात, वो तो देखो, देखो एंड्रिक को लेके जो पूरा स्ट्रैटेजी है वो बहुत पहले से ही था।
हम्म।
लेनी योरो के साथ बात ये थी,
तो मैं मैं वही नहीं, बात लेनी और की है ही नहीं, आप बात लेनी और की तो कर ही नहीं रहा मैं।
नहीं मैं वही बता रहा हूँ ना कि इसमें मैं बस एक ही
मैं तो ये कह रहा हूँ कि हाँ।
क्रिटिसिज्म रियल मैड्रिड का डालूँगा कि अगर आपको लेनी योरो का पता चल गया था कि लेनी योरो के लिए आप एक लिमिट के ऊपर पैसा नहीं दोगे, और लेनी योरो कोई एक ऐसा प्लेयर भी नहीं है जिसपे किसी और यूरोपियन क्लब की नजर नहीं है, सबकी नजर थी, यूनाइटेड की भी नजर थी, psg की भी नजर थी, मैड्रिड की भी।
पॉइंट ऐड करूँगा। हम्म। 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 हम्म।
अब जब आप खुद ही कैप लगा रहे हो, हाँ, अब जब आप खुद ही कैप लगा रहे हो तो फिर आपने ऑल्टरनेटिव्स क्यों नहीं देखे?
लिवरपूल की भी। हम्म। वही मेरा पॉइंट है ना, मेरा सवाल भी वही है।
वो आई थिंक उसका सवाल, उसका जवाब आई थिंक ये है कि चुआमेनी को लेके खुश थे कि अगर हमारे पास रूडिगर है, हमारे पास ईडर मिलिटाओ है, हमारे पास यहाँ पर अलाबा आ जाएगा नवंबर तक, हमारे पास वलेहो है, ठीक है उसको नहीं कार्लो एंसेलोटी इतना कैपेबल मानता, लेकिन हमारे पास चुआमेनी तो है, हम चुआमेनी को पीछे डाल देंगे।
हम्म।
और चुआमेनी ने खेला भी है, चुआमेनी नवंबर तक तो एडजस्ट कर ही सकता है ना, उसके बाद जब अलाबा वापस आ जाएगा तो नेक्स्ट सीजन हम ले लेंगे। ये आइडिया रहा होगा कि अभी क्योंकि एक it was like Leny Yoro Manchester United versus Real Madrid, पूरी दुनिया के सामने बैटल आ गई one of the biggest clubs की।
हम्म।
ऐसे में रियल मैड्रिड ने समझा होगा अब किसी भी जाएँगे वो साले पहले से ही पंद्रह बीस मिलियन बढ़ा के देंगे हमको, अगर हम स्काल्विनी पे जाएँगे या फिर हम किसी और पे जाएँगे, एंटोनियो सिल्वा पे चले गए या किसी और पे चले गए, जो प्राइस टैग ऑलरेडी होगा अब उस पे पंद्रह बीस मिलियन आप और लगा के चलो, अब सबको पता चल जाएगा कि इनको अर्जेंसी, अर्जेंसी नहीं है, इन हाउस सॉल्यूशन है हमारे पास।
हम्म। हम्म।
और कार्लो एंसेलोटी शायद से इसको ऐसे भी देखता होगा कि अगर चुआमेनी को मैं पीछे खिला देता हूँ सेंटर बैक के तौर पे अलाबा के एब्सेंस में, तो मेरे पास मिडफील्ड में एक स्लॉट पे सरदर्दी कम होगी, BELLINGHAM खिला दूँगा, वालवर्दे खिला दूँगा, अब मेरे पास कामाविंगा और मॉड्रिच में से एक रहेगा तो मैं कामाविंगा खिला दूँगा, मॉड्रिच अपना साइड रोल लेता रहेगा और आगे मेरे तीन बैठे हुए ही हैं।
हम्म। हाँ। कामाविंगा। हम्म।
तो वो जो चीज है मेरे को लगता है कार्लो एंसेलोटी उस तरीके से सोच रहा होगा कि किसी और प्लेयर को लेके आएँगे। अब मान लो लेनी योरो के टाइप के प्लेयर लिया, वो कहेगा नहीं मेरे को तो स्टार्टिंग 11 में एटलीस्ट 50% ऑफ द स्टार्टिंग 11 में जगह चाहिए। अबे अभी अलाबा नवंबर में आ जाएगा, उस वो आएगा, वो अपनी जगह लेगा पहले तो पूरी, वो प्रॉपर जगह लेगा। क्या पता, आप ये भी तो देखो ना कि रोडिगर है, ईडर मिलिटाओ है, डेविड अलाबा है, जब ये तीनों आ जाएँगे तो इनमें से एक को बिठाना पड़ेगा। अगर आप डेविड अलाबा को लेफ्ट बैक नहीं खिलाओगे तो। आप उस एंग
बट अलाबा तो मेरे ख्याल में जब आएगा वापस तो थोड़ा सा मुश्किल रहेगा उसके लिए डायरेक्टली स्लॉट इन करना स्टार्टिंग 11 में, डोंट यू फील?
आप, आप देखो, आपको, आपको भी पता है कार्लो एंसेलोटी को अपने ओल्ड गार्ड को अपने पास रखना बहुत पसंद है, है ना।
हम्म।
ईडर मिलिटाओ के साथ भी उसने, अब आप कोर्तुआ की बात करो, लुनिन की जो परफॉर्मेंस थी उसके बाद भी प्री सीजन में एक भी मिनट नहीं खिलाया उसको, थोड़ा सा खिलाया लेकिन फिर भी
हम्म, चैंपियंस लीग फाइनल खिला दिया था उसको, चैंपियंस लीग फाइनल खिला दिया था भाई उसको, कोर्टो को सीधे।
नहीं, मैं कोर्तुआ की बात, कोर्तुआ की बात कर रहा हूँ, सारे गेम खेल रहा है प्री सीजन।
कोर्टो को सीधे, मैं वही कह रहा हूँ, कोर्टोआ को फाइनल में भी खिला दिया था यूसीएल के जब, और अगर फिट भी होता तो भी वही खेलता, कोर्टोआ ही खेलता लुनिन की जगह पे मेरे ख्याल में।
हाँ, हाँ, तो वही है कि आई थिंक रियल मैड्रिड ने सारे जब सारी चीजों को एनालाइज किया होगा, सारी चीजों को इवैल्यूएट किया होगा, तो उन्होंने कहा कि भाई देखो पैसे भी ज्यादा देने पड़ेंगे, ठीक है, और तैयारी भी कुछ नहीं करी, कोई ऑल्टरनेटिव्स है नहीं हम पे, हम लेनी यूरो पे कॉन्फिडेंट बैठे हुए थे।
हम्म।
उसके बाद हमको स्टार्टिंग 11 में या फिर लाइक कोई एक, एक कुछ तो गारंटी दोगे उसको खेलने की। आजकल क्या आपको पता है, अब लेनी यूरो को ये थोड़ी कह सकते थे कि यार आ डाउन द रोड देख लेना, 2-3 साल में तुमको स्टार्टिंग 11 में जगह मिल जाएगी, सब लोग कामाविंगा चुआमेनी टाइप थोड़ी होते हैं।
हम्म।
और अभी हमारे पास चुआमेनी एडजस्ट कर सकता है। चुआमेनी अगर एडजस्ट कर लेता है, जो कि चुआमेनी कर लेगा, पिछले सीजन भी करा है, अच्छी परफॉर्मेंस दी है, ज्यादा गाली भी नहीं दी है, कर लेगा।
हम्म।
तो अगर चुआमेनी एडजस्ट कर लेता है तो कामाविंगा के मिनट्स बढ़ जाएंगे, सब खुश। भाई देखो अल्टीमेटली चुआमेनी को पता है कि वो सीडीएम सेंटर बैक मिडफील्ड में रहेगा, लेकिन अगर Tchouameni, Camavinga, Rodrygo, Bellingham, Mbappe, Vinicius, Valverde ये सब एक साथ खेल रहे हैं तो फिर स्क्वाड में अनहैप्पीनेस किधर है? कहीं भी नहीं है। स्क्वाड मोरल तो हैप्पी है। और कार्लो एंसेलोटी का आपको मंत्र पता ही है, सब खुश, रिजल्ट खुश, सब खुश होते रहेंगे, खुशी खुशी में ट्रॉफी जीत लेंगे।
हम्म हम्म। सही बात है।
अभी अभी आप यही, अब वही मैं बता रहा हूँ ना कि अब, अब जैसे सब रॉड्रिगो रॉड्रिगो कर रहे हैं कि रॉड्रिगो MBAPPE और उसकी चकाचौंध में, अरे भाई पीछे विनी वो भी तो है, कामाविंगा चुआमेनी भी तो है। अब कल को अगर आप आगे के तीन फिक्स कर देते हो, रॉड्रिगो, VINICIUS, MBAPPE, पीछे के तीन आप फिक्स कर देते हो, मिलिटाओ, रोड्रिगो और अला-, अलाबा और कार्वाहाल, अगर आप ये चार फिक्स कर दिया आपने तो जो बीच के तीन स्पॉट हैं उस पर लड़ने वाले कितने जरा आप बताना। उस पर BELLINGHAM भी खेलेगा, फिर मॉड्रिच भी खेलेगा, फिर आपको यहाँ पर चुआमेनी भी चाहिए, फिर आपको कामाविंगा भी चाहिए। ये तो मैं चार अनडिस्प्यूटेड बता रहा हूँ आपको। पीछे ब्राहिम दियाज भी है, आर्दा गुलर भी है, सबायोस भी है, मॉड्रिच भी है। दिस आई थिंक ये जो पूरा का पूरा, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आई थिंक ये सीजन ना ट्रांजिशन है, क्योंकि बहुत कम हमको टैक्टिकल कॉम्बिनेशन होता हुआ दिखेगा, क्योंकि MBAPPE VINICIUS तो खेलेंगे है ना, MBAPPE VINICIUS की पोजीशन चेंज हो जाती है,
MBAPPE, VINICIUS, BELLINGHAM ये तीन तो पक्के हैं टीम में।
ये तीन तो पक्के हैं। आप फादे वालवर्दे को भी मान के चलो कि वो भी पक्का है, यही पक्का है।
हम्म। हाँ फेदे भी पक्का है, हाँ ठीक है।
तो रोटेशन जो होगी वो
और कारवाहाल भी पक्का ही है, कारवाहाल भी पक्का ही है, मतलब अगर हम देखें तो।
है, है कौन? आप ये भी तो देखो, लुकस वास्कस है, पर लुकस वास्कस कार्वाल के लेवल पे थोड़ी है।
हाँ हाँ।
उधर मेंडी है, वो भी अच्छा खेलता है, कार्लो एंसेलोटी के अंदर उसने भी अच्छा खेला।
उसने रोक भी लिया मेंडी को।
सो रोक भी रिन्यू करवा दिया है यार, उसका कॉन्ट्रैक्ट ही रिन्यू करवा दिया। तब मेरे को ऐसा लगता है कि अभी बहुत कुछ आप प्रिडिक्ट कर पा रहे हो, लेकिन बहुत कुछ पे आपकी प्रिडिक्शन अभी बची हुई होनी चाहिए, क्योंकि अभी कुछ कंफर्म नहीं है।
हम्म।
अभी सारा का सारा धरा का धरा रह जाएगा अगर हम चार हफ्ते भी MBAPPE दो गोल मारता है चार हफ्ते में, सब सब धरा का धरा रह जाएगा। अगर यूएफए सुपर कप में हैट्रिक आ गई और उसके बाद लालिगा के ओपनिंग गेम में तो दो गोल मार दिए, और ऐसे करते करते उसके पहले एक डेढ़ महीने में ही उसके अगर सात आठ नौ दस गोल आ गए, जैसे याद है BELLINGHAM का ग्यारह ग्यारह गेम में ग्यारह गोल आ गए थे, यही MBAPPE ने कर दिया, सब खत्म, उस किसी को फर्क ही नहीं पड़ता, सब दबा रह जाएगा।
हम्म। प्लेयर पावर की अगर हम बात करें यहाँ पे, जैसे अगर हम मैड्रिड है, मैड्रिड में भाई सारे सुपरस्टार्स हैं, एंड इस टाइम पे VINICIUS, MBAPPE एंड BELLINGHAM ये तीन बड़े खिलाड़ी हैं जो कि बैलन डी'ओर कंटेंशन है। तो प्लेयर पावर के तौर पर ड्रेसिंग रूम में क्या थोड़ी सी अनरेस्ट क्रिएट हो सकती है, वो ईगोज आएँगे ड्रेसिंग रूम के अंदर, या फिर you know ऑलरेडी आपके फ्लोरेंटिनो पेरेज ने ये चीज कन्वे कर दी होगी प्लेयर्स को कि मतलब हम सबको पता है कि तुम्हारा कितना मीडिया यहाँ पर, अ, कवरेज होता है, तुमको कितनी हाइप है यहाँ पे, but this is about Madrid and this is not about individuals. तो ये क्या लग रहा है, ये MBAPPE के एडिशन से थोड़ा सा कुछ हो सकता है अनसेटल ड्रेसिंग रूम का माहौल, या फिर इट विल बी सेम?
देखो मैं मैं ऐसा मानता हूँ कि अनरेस्ट वहीं होता है जहाँ कोई जीतता नहीं है।
हम्म।
अ, जैसे अगर आप यूनाइटेड का भी ड्रेसिंग रूम देखोगे रोनाल्डो के साथ का, या रोनाल्डो से रोनाल्डो के साथ का ही, वो मैगवायर रोनाल्डो वर्सेस हो गया, ये वो हो गया।
हम्म, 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 हम्म।
अगर आप बारसा का भी देखोगे अंडर के के सेतियन की आप बात कर लो, रोनाल्ड कोमन की आप बात कर लो, वहाँ भी ड्रेसिंग रूम था। आप REAL MADRID की बात करो, post just post Ronaldo era, जब तक करीम बेंजेमा ने वो पेस नहीं पिकअप करी थी।
हम्म।
अब आप अगर इंक्लूजन की बात करोगे तो सब इंक्लूजन इंक्लूजन करते रहते हैं कि हाँ भाई देखो इसको कितने सस्ते में उठा लाए, देखो ये कितना बड़ा रिकूप करा, देखो ये कितना खुश है।
हम्म, हम्म, हम्म।
अरे वो खुश इसलिए भी तो है क्योंकि कामाविंगा चुआमेनी चैंपियन लीग जीत गए, तो वो दो लालीगा जीत गए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अबे रॉड्रिगो क्लच करता है गेम को आगे मैनचेस्टर सिटी के अगेंस्ट दो मिनट में दो गोल मार के। BELLINGHAM बैलेंडोर के पोडियम पे खड़ा होगा आज, VINICIUS अपना बैलेंडोर जीतेगा। तो MBAPPE अगर आएगा तो वो ये देखेगा
अच्छा, कौन जीत रहा है? कौन जीत रहा है बैलन डी'ओर? कौन जीत रहा है बैलन डी'ओर?
है जी,
<laughs> कौन जीत रहा है बैलन डी'ओर? कौन जीत रहा है?
अरे मेसी जीतेगा,
BELLINGHAM खड़ा होगा और, और, <laughs> और VINICIUS जीत रहा होगा, हैं?
रॉड्री जीतेगा,
<laughs>
डैनी ओल्मो भी जीत सकता है। बट मतलब MBAPPE ये सोचेगा ना कि यार मैं चूतिया ही हूंगा, ये सारे के सारे मेरे से पहले आए हैं, ठीक है, मैं वन ऑफ द बिगेस्ट हूँ, लेकिन सारे के सारे आए हैं और सब जीते हैं, तो मैं भी खुश रहूँगा, सब परिवार खुश रहेगा, सब खुश रहेंगे, सब मिल बांट के खाएँगे अपना जो भी रहेगा, काम होता रहेगा अपना।
अ, हाँ।
भाई आज पिछले पांच साल की अगर मैं बात करूं तो एक लड़ाई मेरे को याद है जो इस पूरे ड्रेसिंग रूम में हुई थी, वो थी बेंजेमा वर्सेस VINICIUS की। याद है वो एक वो वायरल गया था कि don't pass it to VINICIUS, he is playing against us.
हम्म। I swear on my mother's life, don't, don't pass it to VINICIUS.
<laughs> but फिर कैसा कमबैक करा, फिर कैसा कमबैक करा दोनों की पार्टनरशिप ने, फिर कैसा इट्स लाइक रोनाल्डो रूनी वो वाला हो गया, bond strong.
और फिर दोनों का बॉन्ड भी बहुत स्ट्रांग हो गया। हम्म।
But this is the point ना कि अनरेस्ट, अनरेस्ट होने का चांस कभी मिलता ही नहीं है, क्योंकि ऐसा कभी कोई सीजन गया ही नहीं है जहां जीते ही ना हो।
बिल्कुल।
और जहां पर भी अगर आप डिसअपॉइंटमेंट भी देखो, मैं चलो मान के चलता हूं कि सिटी ने चार जीरो से पेला था, सेमीफाइनल तक तो गए थे, और उस सीजन भी एनफील्ड पे अवे पे पांच दो से हरा के आए थे लिवरपूल को, जबकि पहले दस मिनट में ही दो गोल खाए थे।
हम्म। हाँ।
उसके बाद भी हमने एक गोल एक वो और करा था, तो सेमीफाइनल में जाके हम लोग सिटी से हारे थे। तो अगर हम लालिगा की बात करें तो उसमें भी ठीक है, लेकिन बारसा की फिर आप परफॉर्मेंस देखोगे या फिर आप मैनचेस्टर सिटी की परफॉर्मेंस देखोगे, आप बारसा की परफॉर्मेंस जिस तरीके से डिफेंसिव परफॉर्मेंस उन्होंने दी थी, काबिलियत तारीफ परफॉर्मेंस थी। हारने में शर्म ही नहीं है कोई ऐसी टीम से जिस तरीके की परफॉर्मेंस वो दे रहे थे। मैनचेस्टर सिटी की बात करो, नहीं है कोई शर्म, जिसने हमको हराया वो ट्रेबल जीत गया, जीतता जीतता वो हर ही चीज जीत गया वो आज। तो मतलब मोटे मोटे तौर पे मैं यही कह रहा हूँ कि कभी ड्रॉट नहीं आया, कभी किसी प्लेयर की ग्रोथ नहीं रुकी।
हम्म।
मैं आज कह रहा हूँ सबायोस को छोड़ के आप एक प्लेयर का नाम बता दो कि चाहे वो स्टार्टिंग इलेवन में हो चाहे बेंच पे हो, जिसकी मार्केट वैल्यू गिरी हो। आज ब्राहिम दियास की मार्केट वैल्यू आप बताओ, आज आप जोजेलो की मार्केट वैल्यू बता दो जब आया था वो, आज आप फर्लैंड मेंडी का बता दो, आज आप लुकस वास्कस अपने आप कंसिस्टेंट रहता है।
बिल्कुल।
एक सबायोस को आप छोड़ सकते हो, लुका मॉड्रिच का आप देखो, टोनी क्रूज को बरकरार रखा, कामाविंगा चुआमनी, वालवर्दे का बरकरार रखा, BELLINGHAM. तो ये जो चीज है कि भाई किसी की ग्रोथ नहीं रुक रही, कोई लड़ाई नहीं हो रही, सारे जीत रहे हैं। मैनेजर को किसी प्लेयर से दिक्कत नहीं है, किसी प्लेयर को मैनेजर से दिक्कत नहीं है, किसी फैन को किसी प्लेयर से दिक्कत नहीं है, प्लेयर को प्रेसिडेंट से दिक्कत नहीं है, प्रेसिडेंट को किसी प्लेयर से दिक्कत नहीं है, सब बढ़िया खेल रहे हैं एक छत के नीचे। अब किलियन MBAPPE आएगा, लेकिन अब किलियन MBAPPE psg में था, वो जीती नहीं कुछ, जो जीतती है उसकी वैल्यू नहीं कुछ, जहाँ वैल्यू है वहाँ जीतते नहीं है कुछ।
हम्म। हम्म।
प्रेसिडेंट को प्लेयर से दिक्कत है, प्लेयर को प्रेसिडेंट से दिक्कत है, फैंस को सबसे दिक्कत है, प्लेयर्स को फैंस से दिक्कत है। वहाँ वहीं नेमार आके सड़ चुका था, वहीं मेसी ने अपने आके साल बर्बाद कर चुके थे, वहाँ MBAPPE कुछ बनाने की कोशिश कर रहा था, पर आप जीते तो कुछ भी नहीं। आपको चैंपियन लीग जीतना था, पर आप चैंपियन लीग जीत नहीं पाए।
बिल्कुल।
फिर आपने नेमार को निकाल दिया, फिर आपने मेसी को निकाल दिया।
हम्म।
ये तो मैं वो दो नाम बता रहा हूँ जो कि सब, सबकी जुबान पे होंगे। इसी में सर्जियो रामोस भी तो था, इसी में डोनारुमा भी तो लेके आए थे, चारों का एक साथ ही गृह प्रवेश करवाया था psg में, तब तो किसी ने कुछ नहीं कहा।
हम्म।
तो जहां जीतेगा नहीं वहां अनरेस्ट जरूर होगा। मेरे को आज भी याद है ना कि लुइस सुआरेस को बार्सिलोना से कैसे चवन्नी रुपए में निकाल दिया था, इवान राकिचिक को कैसे दो मिलियन में निकाला था बार्तोमो ने।
हम्म।
तो ये जो सारी की सारी चीजें हैं, जिस ये तभी होता है जब आप कुछ जीतते नहीं हो, जो सबसे ज्यादा जिस चीज का आपको सबसे ज्यादा ऑब्सेशन है।
अच्छा, इस सीजन में between Jude BELLINGHAM, MBAPPE and VINICIUS Junior, सबसे इंपैक्टफुल प्लेयर तेरे हिसाब से कौन होने वाला है दिस कमिंग सीजन में?
यहाँ विनी, VINICIUS, क्योंकि सैंपल साइज मैंने देख रखा है, MBAPPE का मेरे को पता नहीं है।
Ahead of, ahead of MBAPPE, ahead of MBAPPE.
<laughs> यार मतलब देखो MBAPPE पहले का तो मजा सा तो आएगा, लेकिन
<laughs> भाई पता है कर, अभी मैं बता रहा हूँ क्या कर रहा है ये यहाँ पे। ये एक्चुअली MBAPPE के रिगार्डिंग थोड़ा सा वो लेके चल रहा है कि अगर परफॉर्म नहीं भी करा तो अप-, अपन ने तो हाइप किया नहीं MBAPPE को, तो हर, अगर नहीं करता तो नहीं करता।
<laughs> हाइप हाइप ये क्या और, और ये क्या गोबर का उपला लगा रखा है मैंने यहाँ पे।
भाई ये तो, ये तो, ये तो पता है कि क्या है, ठीक है, ये तुम्हारे और मैड्रिड के बीच की बात है, तो इसको तो नहीं खोलो तुम तो अच्छा है।
<laughs>
बट यस, अच्छा तेरा इस साल का प्रेडिक्शन क्या है दिव्यांश?
मैं
मतलब रिगार्डिंग REAL MADRID, इस साल चैंपियंस लीग में वापस से ट्रॉफी लिफ्ट करने की उम्मीद है, लीग में क्या एक्सपेक्टेशन है, एंड प्लेयर के रिगार्डिंग क्या लग रहा है, कौन सा प्लेयर आउटशाइन करेगा बाकी सारे खिलाड़ियों को?
यार मेरे को ऐसा लगता है कि जिसका सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट होगा वो आर्दा गुलर है।
हम्म।
आर्दा गुलर नहीं रुकेगा इस बार। मेरे को लगता है आर्दा गुलर का Brahim Diaz into Rodrygo type season हो सकता है।
हम्म।
और मेरे को लगता है कि शायद से एक बहुत ही वाइल्ड कार्ड स्टेटमेंट है, रॉड्रिगो और ब्राहिम दियाज में से कोई एक का छुट्टा छुट्टा छड़ा हो सकता है, आई थिंक सो। क्योंकि अगर आर्दा गुलर, बिकॉज फोकस, अब आप इसमें देखो वो भाई एंड्रिक, वो अगर आर्दा गुलर के साथ चुपचाप आया था तो अगले दो साल कुछ करने की जरूरत ही नहीं थी।
भाई क्या कर रहा है एंड्रिक यार? <laughs> क्या कर रहा है एंड्रिक?
वो चूतिया है, वो खुद ही कुल्ला करके खुद ही के मुंह पे उस पे। अरे वो गांडू है, मैं बता रहा हूँ आपको।
भाई अरे भाई साहब भाई क्या था वो?
VINICIUS 2018 में आया था, 2018 में आया था जब REAL MADRID पिस रही थी लूका जोविक और ईडन हज़ार्ड के चक्कर में।
हाँ।
VINICIUS चुपचाप अपना धीरे धीरे काम कर रहा था।
हम्म।
VINICIUS ने जो गाली खाई है वो भी जिडान के अंडर,
हम्म। हम्म।
वो उसकी 10% भी नहीं खा सकता एंड्रिक। ये हाल है।
हम्म।
और मैं परफॉर्मेंस के बेसिस पे कह रहा हूँ, वो तो मैं कह ही नहीं रहा, काले गोरे की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, मैं उसकी बात कर रहा हूँ सिर्फ परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस के बेसिस पे।
हम्म।
अब यहाँ पर आप एंड लाइक आर्दा गुलर मेरे को लगता है इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सबसे बड़ी प्रायोरिटी है MBAPPE के बाद REAL MADRID, कि भाई इसको कुछ भी करके इसकी डेवलपमेंट को रोकना नहीं है। और उसके बाद आई थिंक मेरे को लगता है कि यहाँ पर आप ब्राहिम दियाज और रॉड्रिगो के टाइम्स को कटते हुए दिखोगे।
हम्म।
और अल्टीमेटली मेरे को ऐसा लगता है कि वो ब्राजीलियन मार्केट, वो फेस वैल्यू और इस सब के चक्कर में वो रॉड्रिगो को रोक लेंगे और वो ब्राहिम को सेल कर देंगे उसकी वैल्यू को बढ़ा के।
वो ब्राहिम जाएगा, ब्राहिम जाएगा।
और देखो आप भी मानते हो कि ब्राहिम दियाज, अगर हम जो बिग डॉग्स हैं चैंपियंस लीग के, लिवरपूल, यूनाइटेड, मैनचेस्टर सिटी, अगर इसी डेवलपमेंट पे लीनियर भी होता ना ना भाई, तब भी वो लेवरकूजन है, लेवरकूजन हो गया, डॉर्टमुंड हो गया, इंटर मिलान और पता नहीं ऐसे ऐसे क्लब्स के लिए तो बहुत आराम से स्टार्टिंग
हाँ। हम्म हम्म हम्म। अरे मिलान तो अभी भी उसमें इंटरेस्टेड थी ना, मिलान तो अभी भी उसमें इंटरेस्टेड थी।
स्टार्टिंग 11 में बड़ी आराम से खेल सकता है वो तो।
हाँ।
और इसमें भी अगर डेवलपमेंट हो गया, बट मेरा ये मानना है कि आई थिंक VINICIUS स्टिल बहुत बहुत बढ़िया लेवल पे इम्पैक्ट करेगा। तो मेरा तो अभी प्रेडिक्शन VINICIUS पे ही रहेगा, बिकॉज वो, वो MBAPPE से बेटर फॉर्म में है इस मामले में, तो मैं आपको बता देता हूँ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब ओवरऑल MBAPPE इज गुड। अगर ट्रॉफी वाइज प्रेडिक्शन की बात करें तो मेरे को लगता है लालिगा हम निकाल लेंगे।
एंड चैंपियंस लीग
आ, और चैंपियंस लीग में यार, चैंपियंस लीग में देखो फेवरेट तो रहेंगे ही <laughs> हमेशा से, बट एक नया फॉर्मेट है, नया चैंपियंस लीग का युग आया है, तो देखना पड़ेगा कि भाई जहां तक मेरे को लगता है क्वालिफाई तो कर जाएंगे ऑब्वियसली राउंड ऑफ 16 के लिए।
वो तो हाँ।
वहां से फिर आई थिंक देखना पड़ेगा कि राउंड ऑफ 16 में कौन मिल रहा है।
शर्म कर ले, शर्म कर ले थोड़ी तो, शर्म कर ले थोड़ी तो। हैं, ऐसा लग रहा है जैसे पता नहीं कौन सी टीम के बारे में बात हो रही है। राउंड ऑफ 16 तो क्वालिफाई कर जाएंगे, वहां से देखना पड़ेगा आगे।
<laughs> एटलांटा भाई कुछ टीमें होती हैं जो राउंड ऑफ 16 से बाहर हो जाती हैं। अरे भाई आर्सेनल की बात कर रहा हूँ, देखो मुझको बारसा, बायर्न और यूनाइटेड को पकड़ के बैठता है।
बस
<laughs>
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलता है। बट यस, अब आखिरी सवाल जो था मेरा कि कौन सबसे ज्यादा शाइन करेगा, तूने बोला VINICIUS करेगा, राइट? जूड BELLINGHAM से क्या उम्मीद है इस साल?
पीछे बैठना पड़ेगा थोड़ा सा तो देखो अब तो पहले तो ये था कि अब पीछे से अब थोड़ा सा मिडफील्डर वाली हरकतें करनी पड़ेंगी।
अब थोड़ा सा, अब थोड़ा सा, हाँ। वही।
अब थोड़ा, अब टोनी क्रूज नहीं है तो आपको क्रिएटिविटी भी दिखानी पड़ेगी। सब लोग BELLINGHAM को क्रिएटिविटी का भूल ही गए हैं कि BELLINGHAM बना नहीं सकता।
बिल्कुल।
भाई BELLINGHAM ट्रांजिशन में जो पेलेगा बना बना के, और आई मीन लाइक BELLINGHAM को फिर BELLINGHAM इस वाले उसमें नहीं आएगा ना, अरे देखो उसने 30 गोल मार दिए, देखो उसने 35 गोल मार दिए, फिर BELLINGHAM इसमें आएगा, देखो कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दिया भाई।
बिल्कुल।
BELLINGHAM जैसा आर्क होना चाहिए।
वही।
आपको बैटरी का ये थोड़ी गिनाता है, पेड्री का कि पेड्री ने इतने गोल मार दिए, सब गिनाएँगे पेड्री जनरेशनल टैलेंट है, कंपोजर रखता है, गावी में एग्रेशन है, किसी में कुछ हो जाएगा, किसी में कुछ हो जाएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अभी तो लोग लमीन यमाल के भी गोल्स कहाँ गिनाते हैं, आप बताओ। अभी लमीन यमाल का वो दिखाते हैं ना कि ऑरा है, BELLINGHAM फिर ऑरा वाली कैटेगरी में आ जाएगा, ऑरा है बस खेलने का मिडफील्ड में।
बिल्कुल। हम्म।
शाइन तो VINICIUS ही करेगा। मैं ऐसा हो सकता है कि MBAPPE आउटक्लास कर जाए, बट मेरी प्रेडिक्शन रहेगी कि VINICIUS अपने मोमेंटम को बना के रखेगा।
ओके, ऑल राइट गाइस, तो this is it from our end. और REAL MADRID का सीजन कैसा होने वाला है उसका एक आपको अंदाजा दिया है यहाँ पे आपके दिव्यांश ने। एंड आप अपने प्रिडिक्शन जरूर बताओ कि आपके हिसाब से यहाँ पर मैड्रिड सीजन में क्या जीतेगी, अर्ली प्रेडिक्शन आपके क्या हैं, और यहाँ पर बिटवीन द थ्री सुपरस्टार्स जो भी मैड्रिड में हैं उनमें से सबसे ज्यादा अच्छा परफॉर्म कौन करेगा और यहाँ पर डिसअपॉइंट कौन करने वाला है। एंड इसी के साथ हम आपसे लेंगे अलविदा।
भाई
हाँ बोल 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 दे।
भाई मैं ये कह रहा हूँ कि
हाँ।
आप, मेरे को REAL MADRID के रिगार्डिंग बस एक छोटा सा डर है
हम्म।
कि what could go wrong, what could go worse, worse क्या था सकता है REAL MADRID के लिए?
आई थिंक वो हजार्ड वाली सिचुएशन ना हो जाए MBAPPE के साथ, फिटनेस इश्यूज और वो सब होना, उसके अलावा तो कुछ नहीं है जो वर्स होगा।
यही मैं सोच रहा था कि वो, हाँ, जैसे एक मैं आपको बताता हूँ, MBAPPE इन REAL MADRID और रोनाल्डो इन यूवेंटस बहुत डिफरेंट है, स्केल ही बहुत ऊपर का हो गया।
हम्म। हम्म।
उधर प्लेयर बहुत बड़ा था, ऑरा बहुत बड़ा था प्लेयर का, इधर क्लब का ऑरा बहुत बड़ा है। बट आप स्टैटिस्टिक्स जाओ, रोनाल्डो का यूवेंटस में एक भी ऐसा सीजन नहीं था जिसको आप वर्ल्ड क्ला-, वर्ल्ड क्लास या फिर एस्ट्रोनॉमिकल से जरा सा भी नीचे रख सकते हो। अब काफी लोग आप ये मान के चलो कि MBAPPE अगर 40 गोल मार देता है और MBAPPE लिटरली कैरी फॉरवर्ड करता है, लेकिन अगर REAL MADRID ला लीगा में कुछ चंद पॉइंटों से छूट जाती है और चैंपियंस लीग में एक, एक गेम में हक देती है, फिर पूरा सीजन कैसे डिफाइन किया जाएगा?
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
आप ये भी तो देखो, फिर कहीं ना कहीं वही नहीं हो जाएगा कि MBAPPE की सेल्फिशनेस ने कहीं ना कहीं पूरे REAL MADRID के सीजन को खा गए, और वो कैसे मैनेज होगा?
बट वो तो मेरे ख्याल में, वो तो मेरे ख्याल में BELLINGHAM के साथ भी बना ही केस ना कि BELLINGHAM अपने नंबर्स के लिए, तो वो मेरे ख्याल में वो तो देख मीडिया की आप बोलोगे जो न्यूज़ आउट आपके हेडलाइंस रहेंगी उसके बेसिस पर ओपिनियन कैसा निकलता है वो उस पर डिपेंड करता है।
हम्म, और क्या?
बट मेरे हिसाब से the worst that can happen to Real Madrid is that कि MBAPPE अनफिट हो जाए यहाँ पे आके, जो अभी तक हुआ नहीं है पूरे करियर में अपने, वो वो वाली चीज़ है, वही वही है केस।
न्यू फियर अनलॉक्ड।
बाकी चलो मिलते हैं हम आपसे अगली video में। Thank you so much for tuning in Divyansh and भाई टाइटल में टैग डला हुआ है, जाके चेक कर लो। वैसे तो तुम लोग सारे ही उधर से ही आए होगे, but thank you so much and subscribe हमें भी कर लेना, अपने ओपिनियन शेयर कर देना एंड video को लाइक कर देना। बाय,
हाँ भाई आपको भी हैप्पी जर्नी।
थैंक यू भाई। आके लद्दाख से बात, वापस बात करता हूँ तुम लोगों से, ठीक है? चलो ठीक है,
भाई लद्दाख के पोस्ट मेरे को रिकमेंड क्यों हो रही है बेंचो, मैं तो गरीब आदमी हूँ।
क्योंकि हम बात कर रहे हैं इसलिए।